SBI की एक ऐसी स्कीम जिसमें एक बार पैसा जमा करने पर हर महीने एक Regular Income मिलती रहेगी। कौन सी है ये स्कीम और इसमें कैसे अप्लाई कर सकते हैं, जानेंगे इस video में। हेलो एवरीवन, आज के इस video में हम SBI की एक ऐसी स्कीम के बारे में बात करेंगे जो कि SBI की one of the most popular scheme में से एक है। वो स्कीम है SBI annuity deposit scheme. जी हाँ, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि एन्युटी स्कीम में एक बार पैसा जमा करने पर मंथली बेसिस पर हमें इनकम मिलती रहती है, वहीं सेम फैसिलिटी इस स्कीम में भी है। एक एक करके जानते हैं इस स्कीम के बारे में पूरी डिटेल्स। पहले जानते हैं SBI annuity deposit scheme क्या है। तो SBI annuity deposit scheme में हमें कोई भी एक लमसम अमाउंट इन्वेस्ट करना होता है, उसके बदले में हमें हर महीने एक फिक्स अमाउंट दिया जाता है। इसको एग्जाम्पल से समझे तो जिस तरीके से हम बैंक से लोन लेते हैं और उसके बदले में हमें हर महीने एक फिक्स EMI देनी होती है, ठीक उसी तरीके से इसमें उल्टा होता है। इसमें बैंक हमसे एक बार में पैसे ले लेता है और फिर EMI की तरह हमें मंथली पैसे देता रहता है। यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि इसमें मिलने वाले फिक्स अमाउंट में principal और interest दोनों इंक्लूड होते हैं। अब जानते हैं कि इस स्कीम में interest रेट कितना है। तो हमें जो interest SBI के एफडी से मिलता है वही सेम interest इस स्कीम में भी मिलता है। इसके अलावा जिस तरह से सीनियर सिटीज़न को एफडी में 0.5% एक्स्ट्रा interest मिलता है, तो एन्युटी स्कीम में भी सीनियर सिटीज़न को 0.5% एक्स्ट्रा interest मिलेगा। इसके साथ ही साथ अगर कोई भी SBI का स्टाफ है या फिर SBI से पेंशन लेता है, उन्हें इस स्कीम में एक परसेंट एक्स्ट्रा interest मिलता है। SBI annuity plan में हमें जो भी interest मिलता है उसको quarterly कैलकुलेट किया जाता है, लेकिन उसका कैलकुलेशन मंथली बेसिस पर करके उसे हमें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। तो जैसे अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि इस समय SBI deposit annuity scheme में क्या interest चल रहा है। जनरल सिटीजन्स के लिए भी और सीनियर सिटीजन्स के लिए भी, हालांकि ये वही सेम interest रेट है जो SBI में एफडी पर मिलता है। तो अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब हमारे ये सवाल हो सकते हैं कि सपोज़ हमने पैसे अप्रैल में जमा किए तो हमें पैसे कब से मिलने शुरू होंगे। तो इसमें हम जब भी पैसे जमा करते हैं तो उसके अगले महीने से हमें पैसे मिलने स्टार्ट हो जाते हैं। इसका मतलब मार्च में अगर हम पैसे जमा करते हैं तो अप्रैल से फिक्स इनकम हमें मिलने लगती है। तो अब जानते हैं कि हमें कितने पैसे जमा करने पर कितनी monthly income मिल सकती है। तो इसको हम कैलकुलेट करेंगे एन्युटी डिपॉजिट कैलकुलेटर से, जो कि अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमसे पूछा जा रहा है डिपॉजिट अमाउंट। मान लेते हैं कि डिपॉजिट अमाउंट हमें 20 लाख रुपए रखना है, तो यहाँ पर हम एंटर कर देंगे 20 लाख। फिर हमसे पूछा जा रहा है आपको पेमेंट कैसे चाहिए, मंथली, quarterly या एनुअली। तो यहाँ पर हमें मंथली पेमेंट चाहिए तो हम यहाँ पे मंथली को सेलेक्ट कर देंगे। अब हमसे पूछा जा रहा है पेमेंट पीरियड, तो यहाँ पर हम एंटर करते हैं फाइव ईयर नेक्स्ट।
हमसे पूछा जा रहा है कंपाउंडिंग, तो हम यहाँ पर चूज करेंगे quarterly. यह डाटा आप अपने अकॉर्डिंग चूज करके कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर क्लिक करेंगे कैलकुलेट के बटन पर, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमें Annuity Deposit Scheme में मंथली पेमेंट जो होगी वो अड़तीस हज़ार सतासी रुपये होगी। इसका मतलब ये है कि हमें पाँच साल तक मंथली अड़तीस हज़ार सतासी रुपये लेने के लिए बीस लाख रुपए इन्वेस्ट करने होंगे। तो आपको जितना भी अमाउंट इमेज करना है आप उसके अकॉर्डिंग अपनी कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब जानते हैं इस स्कीम में अप्लाई करने की एलिजिबिलिटी क्या है। तो इस स्कीम में कोई भी भारतीय निवेश कर सकता है और इस स्कीम में कोई भी माइनर भी इन्वेस्ट कर सकता है। इसमें इन्वेस्ट करने की कोई भी एज लिमिट नहीं है और साथ में इसमें हम single या joint अकाउंट भी ओपन करवा सकते हैं। तो इस स्कीम में इन्वेस्ट काफ़ी आसान है। अब जानते हैं स्कीम के कुछ और इम्पोर्टेंट फीचर्स के बारे में। SBI annuity deposit scheme का डिपॉजिट पीरियड तीन साल, पाँच साल, सात साल या दस साल तक का हो सकता है। तो हम अपने सुविधा के अनुसार कोई भी डिपॉजिट पीरियड को चूज कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ इसमें हम मिनिमम मंथली डिपॉजिट हज़ार रुपये तक कर सकते हैं। इसमें मैक्सिमम डिपॉजिट की कोई लिमिट तय नहीं की गई है। इस स्कीम में इन्वेस्टमेंट पर हम लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं और वो लोन हम अपनी इन्वेस्टमेंट का ऑलमोस्ट पचहत्तर परसेंट अमाउंट ले सकते हैं। मान लीजिए हमने दस लाख इन्वेस्ट किए तो हम इसका पचहत्तर परसेंट यानी कि सात पॉइंट पाँच लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। लेकिन यह लोन सिर्फ कुछ स्पेशल केसेस में ही एलिजिबल है और लोन लेने के बाद फर्दर जो मंथली पेमेंट है वो हमारे एनुइटी अकाउंट में ट्रांसफ़र ना होकर सीधा हमारे लोन अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा। स्कीम में हम अकाउंट SBI की किसी भी स्टेट ब्रांच से खुलवा सकते हैं। मान लीजिए अगर आपने अकाउंट लखनऊ के किसी SBI के ब्रांच में ओपन करवाया और अब हम दिल्ली शिफ्ट हो गए हैं, तो हम अपना एनुइटी अकाउंट दिल्ली के किसी भी SBI की ब्रांच में ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। अब जानते हैं इस स्कीम में प्री मेच्योर विड्रॉल का क्या रूल है, लेकिन उसके लिए हमें जितनी पेनाल्टी टर्म डिपॉजिट या फिक्स्ड डिपॉजिट पर देनी होती है उतनी ही पेनाल्टी यहाँ देनी होती है। इसके साथ ही साथ अगर इनकेस डिपॉजिटर की डेथ हो जाती है तो बिना किसी लिमिट के सारा पैसा नॉमिनी को दे दिया जाता है। अब चलिए इस प्लान को SBI की आरडी और एफडी से अगर कंपेयर करके देखते हैं। अगर हम आरडी की बात करें तो इसमें हमें मंथली पेमेंट करना होता है, एफडी में हमें लमसम पेमेंट करना होता है और एनुइटी प्लान में भी हमें लमसम पेमेंट ही करना होता है। आरडी में हमें कॉर्पस मैच्योरिटी पर मिलता है, एफडी में हमें कॉर्पस यानी कि interest और principal दोनों मैच्योरिटी पर मिलते हैं। एनुइटी प्लान में हमें मंथली EMI मिलती रहती है। इसके साथ ही अगर हम बैंक को रिक्वेस्ट करें तो हमें एफडी में interest amount monthly, quarterly, half yearly या एनुअली भी मिल सकता है, जबकि एनुइटी प्लान में कोई भी मैच्योरिटी बेनिफिट नहीं मिलता। वैसे तो ये तीनों ही स्कीम अपनी जगह पर काफ़ी बेनिफिशियल है, लेकिन अगर हम यहाँ पर एनुइटी प्लान को देखें तो अगर हमारे पास एक अच्छा कैपिटल हो तो हम उसके बदले में monthly income चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे एनुइटी प्लान में एक अच्छा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। रिटायरमेंट के बाद काफ़ी लोग यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं जिससे कि उनकी पेंशन की तरह मंथली जो पैसे हैं उनको आते रहें, उनके एक्सपेंसेस कवर होते रहें। तो इस video में हमने जान लिया कि SBI annuity plan क्या है, इसमें interest रेट कितना है, interest कैलकुलेशन कैसे करते हैं, अकाउंट ओपन के लिए एलिजिबिलिटी क्या है और इस प्लान के एक्स्ट्रा फीचर्स क्या हैं। इसके बाद हमने बैंक की एफ डी आर डी भी कंपेयर की। तो अगर हम एक ऐसी स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जिससे हमें Regular Income मिल सके तो SBI की Annuity Deposit Scheme काफ़ी बेहतर ऑप्शन है। स्कीम कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। धन्यवाद।